जब आप कहते हैं कि आपको और आपके शरीर को एक साथ चलना होगा, तो ये मुझे समझ में आता है, लेकिन मन कहीं और ही चला जाता है, ये हर समय आपके साथ नहीं चलता, आप यहां बैटे हैं, पर मन कहीं और ही हो सकता है, तो कभी ये अलग हो सकता है, कभी आपके साथ हो पहले हो सकता है, तो यही मेरा पहला सवाल है, और इसके बाद, आए एक-एक करके देखते हैं, ठीक है, अब आपका मन भी कहीं नहीं जाता है, यह यहीं है पर किसी चीज के बारे में सोच रहा है, क्या यह कहीं जाता है, आपका मन कहीं नहीं जाता, यह यहीं है और किसी दू जाता है नहीं आपका मन कहीं जाता है और नहीं आप कहीं जाते हैं वे हमेशा मिलकर एक संपून एकाई बनाते हैं अगर आप कोई चीज करना चाहते हैं तो आपको कुछ ऐसा करना होगा जो उन सभी के लिए काम करें आप इन्हें अलग-अलग नहीं समाल सकते हैं इसे अलग जो आपनाओं से धोखा खा रहे हैं, ये यहीं बैठा है और कुछ कल्पना कर रहा है, ये कहीं नहीं जा रहा है, लेकिन आपकी पहचान इतनी गहरी है और आप इतने खोय हुए हैं, कि आप सोचते हैं कि मन कहीं जा रहा है, मन कहीं सफर नहीं करता, ये बिलकुल यहीं पर है है न, आपको ये समझने की जरूरत है, आपके मन में बेकाबू और अंतहीन विचार इसलिए चल रहे हैं, क्योंकि आपने उन चीजों के रूप में अपनी पहचान बना रखी है, जो आप नहीं हैं, जिस पल आप खुद की पहचान किसी ऐसी चीजों के रूप में बना लेते हैं, जो आप नहीं हैं, तब मन बिना रुके चलने लगता है, आपने अपनी पहचान कई चीजों से जोड़ी हुई है, और आप अपने मन को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप लाखों साल तक कोशिश कर लें, तो भी ऐसा नहीं होने वा तब ही सबसे अच्छा काम करता है, जब इसमें स्पष्टता हो, है ना, ऐसा ही है ना, आपका मन यहां हर तरह की काल्पनिक चीजों के बारे में सोचने के लिए नहीं है, वो जीवन में एक भटकाव है, आपका मन आपको जीवन में स्पष्टता और गहराई देने के लिए लेकिन अभी आपका मन बस उल्जन का एक भारी पुलिंदा है सिर्फ इसलिए क्योंकि आपने कई ऐसी चीजों के रूप में अपनी पहचान बना ली है जो आप नहीं है और अब आप इसे रोकने की कोशिश कर रहे हैं इसे रोक कर रखने का कोई तरीका नहीं है आपने बहुत बुरा खाना खाया और अब आपके पेट में गैस बन गई आप उसे रोक नहीं सकते आपने खराब खाना खाया है नतीजा आ गया है आपने गलती की कि कई चीजों के साथ अपनी पहचान जोड ली आप ये लगातार चलता जा रहा है आप इसे रोक नहीं सकते इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या करते है आप भगवान के बारे में सोचिए भगवान खुद आपको कई जगाओं पर ले जाएंगे अब आप यहां बैठे हैं और ध्यान करने की कोशिश कर रहे हैं पर आप सोच रहे हैं कि अपने बार या रेस्टरॉंट या दोस्त या सिनमा ये किसी और चीज़ के बारे में अब लोगों ने आपसे कहा भगवान के बारे में सोचो सब ठीक हो जाएगा अगर आप राम या कृष्ण के बारे में सोचते हैं तो आप पाएंगे, आप राम के साथ सिनेमा जाएंगे. मन की प्रकृति ही ऐसी है. राम खुद आपको बार में ले जाएंगे. राम खुद आपको रेस्टरॉंट ले जाएंगे. आप इसे रोक नहीं सकते. क्योंकि आप ने खुद उन चीजों के रूप में अपनी पहचान बना रखी है. जो आप नहीं है. कोई तरीका नहीं है इसे रोकने का. तो यहां जो किया जा रहा है, वो आपके मन को काबू में करने के लिए नहीं है. यह उस बारे में जागरुपता लाने के लिए है कि आप क्या नहीं है. अभी सबसे पहले आपकी सबसे बुन्यादी पहचान आपका शरीर है. आपने पहचान बना रखी है अपने शरीर, अपने कपड़े, अपने हैरस्टाइल और अपनी दाड़ी के रूप में भी. यही कारण है कि हमने आपको शून्यादी नाम की एक आसान विधी दी है, जिसमें आप मन से थोड़ी दूरी पैदा करते हैं. एक बार जब दूरी बन जाती है, तो अगर यह बखबख करने वाला मन भी हो, तो भी फर्क नहीं पड़ेगा. आप मन से अलग रहेंगे. एक बार जब आप मन से अलग हो जाते हैं, तो आप सारी पहचानों से भी अलग हो जाते हैं. क्योंकि मन ही पहचान पैदा करता है, तो हर तरह की चीज़ें मत सोचे. बस इस विधी को काम में लीजे. तब चीजें होंगी वो चीजें होंगी जिनकी आपने कल्पना भी नहीं की थी